अस्सलामुअलैकुम, welcome back into another video. So आज की इस वीडियो के अंदर हम Usat के बारे में ये डिस्कस करेंगे कि आप MCQ solve करते हुए किन बातों का ख्याल रखें। आपको इसमें tips, Tricks एंड सजेशंस दी जाएंगी। तो इस वीडियो को आपने ध्यान से देखना है ताकि आप Usat में अच्छा स्कोर कर सकें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास यहाँ पे डॉगर्स यूनिक की बुक है जो कि मैंने परचेज़ की हुई है। आपको परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो मैं प्रोवाइड कर दूंगा जब हम Usat की क्लासेस स्टार्ट करेंगे। और ये हमारा इंशाल्लाह टेन डेज़ का चैलेंज होगा कि हमने Usat का कंप्लीट सिलेबस इस सीरीज़ में करना है। तो यहाँ पर हमारे पास डोगर्स यूनिक की ही बुक के अंदर tips for solving MCQs correctly यहाँ पर दिया गया है। तो हम ये चीज़ देखेंगे कि हम किस तरह से MCQs अच्छे से सॉल्व करके पूरे मार्क्स ले सकते हैं। तो सबसे पहले एबॉलिश इनकरेक्ट आंसर्स, ये एक मेथड है जिसे हम एलिमिनेशन मेथड भी कहते हैं। इसमें यह होता है कि आपने फॉर एग्जांपल आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, A B C and D, ठीक है। आपने चार ऑप्शंस को ध्यान से पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपको जो इररेलेवेंट ऑप्शंस लगते हैं, आपको लगता है कि ये जो बी ऑप्शन है ये बिल्कुल इररेलेवेंट है, तो आप उसको एलिमिनेट कर दें कि ये तो हो ही नहीं सकता। इसी तरह अगर आपको लगता है सी ऑप्शन भी इररेलेवेंट है, आप उसे भी एलिमिनेट कर दें। ये होता है एलिमिनेशन मेथड, जिसमें आपने इनकरेक्ट चॉइसेस यानी गलत इंतखाब वाले जवाब को ख़त्म कर देना है। सेकंड आपको दी गई है चेक द सेंटेंस, जो आपको MCQs की स्टेटमेंट दी गई है उसको आपने ध्यान से बगौर पढ़ना है। आपको उसे उस वक्त तक पढ़ना है जब तक आपको उसकी मुकम्मल तौर पे समझ नहीं आ जाती, और आपने उसके जो है वो कीवर्ड्स को भी नोटिस करना है स्टेटमेंट के अंदर। थर्ड यहाँ पर इन्होंने बताया कि carefully pick the right answer, आपने बहुत ही ध्यान से राइट आंसर पे क्लिक करना है, क्योंकि आप जैसे ही अपनी जो क्वेश्चन शीट होती है उसमें आंसर को देख के आप बबल शीट पे फिल कर रहे होते हो तो अक्सर ए की जगह बी लग जाता है, बी की जगह सी लग जाता है, तो बबल शीट को आपने ध्यान से फिल करना है। उसके बाद leave the doubtful question and skip over, क्योंकि आपको टाइम मैनेजमेंट का बहुत अच्छे से ख्याल रखना होता है, तो इसलिए आपने जो भी डाउटफुल क्वेश्चन लगे ना आपको, आपने उसे छोड़ देना है और स्किप करके आगे बढ़ जाएं, ठीक है। उसके बाद आखिर में जो आपके आपने क्वेश्चंस छोड़े होंगे इनकम्प्लीट क्वेश्चंस, उनको सबसे आपने आखिर में देखना है, ठीक है, उससे पहले आपने उनको नहीं देखना। इसके बाद after reading formulate the answer in mind and look into the options. ये अगेन वही बात आ गई कि आपने जो MCQ की स्टेटमेंट है उसको अच्छे से रीड करना है, उसके आंसर को माइंड में लाना है एंड then आपने ऑप्शंस को देखना है। Review the answer before returning the answer paper, आपने जब अपनी क्वेश्चन बुकलेट जो है उससे बार बार बबल शीट को जो है वो रिव्यू ज़रूर करना है। Find out the hidden answers after complete reading.
उसके बाद आपने कोई ऐसे छुपे हुए जवाब को तलाश करना है आफ्टर रीडिंग, मुताला करने के बाद, ठीक है। और sometimes opposite can be the right answer. तो अक्सर ऐसा होता है, जैसे इन्होंने यहाँ पर उर्दू में भी लिखा हुआ है कि मुतज़ाद जवाब ही सही हो सकता है, तो लेकिन ये हर दफ़ा ऐसा नहीं होता, आपने इसको जहन में नहीं बिठा लेना, ठीक है। उसके बाद unrelated answers should be eliminated as they are wrong, again वही एलिमिनेशन मेथड की बात आ रही है। उसके बाद avoid guess work for negative marking of questions as they may lower final total. अगर आप मनफी मार्किंग के मतलब जो नेगेटिव मार्किंग होती है ना, कि जैसे आपका एक अगर रॉन्ग हुआ है तो आपका कुछ पॉइंट जो सही वाला होगा उसमें से कट हो जाता है, ये नेगेटिव मार्किंग होती है, तो आपने उसको जहन में नहीं लेके आना। और वैसे भी you set में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती। उसके बाद prior preparation and training are mandatory aspects for any multiple choice exam, के जो भी MCQ से रिलेटेड एग्जाम होता है उसमें आपको पहले से अच्छी प्रिपरेशन आपको करनी चाहिए, ठीक है। तो आपको इन चीज़ों को अपने जहन में रखना है और मेरी तरफ से आप लोगों को बेस्ट ऑफ लक जो जो भी you set के एग्जाम देने जा रहे हैं। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो, आमीन।